नमस्कार, मैं कशिश, आप देख रहे हैं next9spiritual. ganesh chaturthi इस साल 10 सितंबर को मनाई जा रही है। गणेश चतुर्थी के दिन से गणेश उत्सव शुरू होता है। इस दिन घर घर गणपति विराजते हैं। उत्सव के इस दिन में ख्याल रखें कि गणेश चतुर्थी के दिन चंद्रमा ना देखे। धर्म पुराणों में गणेश चतुर्थी के दिन chandra darshan को वर्जित बताया गया है। ऐसा करने से दोष लगता है। यदि गलती से चंद्रमा देख ले तो उससे लगने वाले दोष से बचने के लिए व्यक्ति को एक उपाय कर लेना बहुत ज़रूरी है। आखिर क्यों हमें चंद्रमा नहीं देखना चाहिए, तो बताते हैं आपको। गणेश चतुर्थी के दिन chandra darshan न करने का कारण एक कथा में बताया गया है। इसके मुताबिक जब चतुर्थी के दिन भगवान गणेश को हाथी का मस्तक लगाया गया, वे उसके बाद पृथ्वी की परिक्रमा करने प्रथम पूज्य कहलाए तो सारे देवी देवताओं ने उनकी वंदना के लिए चंद्रदेव से ऐसा नहीं किया। चंद्रमा ने अपने रूप रंग पर घमंड आ गया था। इससे नाराज होकर गणपति ने उन्हें श्राप दिया कि आज से तुम काले हो जाओगे। इस पर चंद्रदेव डर गए और उन्होंने गणेश जी से माफी मांगी। तब चंद्रमा ने उन पर दया करके कहा कि जैसे जैसे सूर्य की किरणें फिर से चंद्रमा पर पड़ेगी, उनकी आभा वापस आ जाएगी। तब से ही गणेश चतुर्थी के दिन chandra darshan करना वर्जित कर दिया गया। यदि कोई ऐसा कर ले तो उसे पाप लगता है। साथ ही मान्यता है कि उस पर भविष्य में कोई बड़ा आरोप लग सकता है। अब दोष कैसे कम करें वो भी आपको बता देते हैं कि गणेश चतुर्थी पर यदि गलती से चंद्रमा देख भी लिया है तो इसके दोष से बचने के लिए पूरे भक्ति भाव से एक मंत्र बताया गया है कि उसका जाप करें। इससे चंद्र दोष का बुरा असर व्यक्ति पर नहीं पड़ता है। इस मंत्र का जाप उन लोगों के लिए भी मददगार साबित होता है जिन पर किसी ने झूठा आरोप लगा दिया हो, और इस मंत्र का रोज 108 बार जाप करने से व्यक्ति आरोप मुक्त हो जाता है। कैसे लगे आपको ये जानकारी कमेंट कर कर जरूर बताएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।